रेगुलर GST और टैक्स अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
फ्रेंड्स, आप टीडीएस, इनकम टैक्स और GST के सॉफ्टवेयर के द्वारा टैक्स कॉम्प्लायंस आसानी से कर सकते हैं। इन सॉफ्टवेयर के डेमो देखने के लिए आप हमें ईमेल कर दीजिए taxheal at the rate Gmail dot com पर। हेलो फ्रेंड्स, यदि कंपनी के द्वारा कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि सीएसआर एक्सपेंसेस किए जाते हैं, क्या उसका Input tax Credit क्लेम किया जा सकता है? इसके लिए अथॉरिटी फॉर एडवांस रूलिंग ने इम्पोर्टेंट जजमेंट दी है। फ्रेंड्स, केस के फैक्ट इस प्रकार है। कंपनी के द्वारा corporate social responsibility Companies Act दो हज़ार तेरह के अंतर्गत कुछ एक्सपेंसेस किए गए हैं और उसका input tax credit company claim करना चाहती है। इसके लिए एडवांस रूलिंग के लिए अप्लाई किया गया है। एडवांस रूलिंग अथॉरिटी ने कहा है कि एक्सपेंसेस के ऊपर Input tax Credit क्लेम किया जा सकता है और इसे ब्लॉक नहीं किया गया है section seventeen sub section five clause H के अंतर्गत। इस प्रकार फ्रेंड्स, ये रूलिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। यदि आप सीएसआर के अंतर्गत एक्सपेंसेस क्लेम कर रहे हैं तो आप इस प्रकार की रूलिंग लेके Input tax Credit का बेनिफिट क्लेम कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इस रूलिंग को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस न्यूज़ की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आपके लिए यह न्यूज़ यूज़फुल रही होगी। कृपया लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक ये जानकारी पहुंच पाए और वो GST एक्ट के अंतर्गत कॉम्प्लायंस कर पाएँ। आप हमें Telegram app C A Satbir Singh taxheal पे ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप GST और इनकम टैक्स के रेगुलर अपडेट अपने मोबाइल पर ही प्राप्त कर सकें।